आज अपन सिंगल इंट्री सिस्टम का एक कोशन और करके देख रहे हैं पिछले वीडियो में अपने जो कोशन किया था उसके अंदर कैश बुग नहीं दे रखी थी आपको कोशन में कैश बुग भी बनानी पड़ी बट इस बार कोशन जो मैं ले रहा हूँ वो है डीके गोईल का कोशन नमबर 17 मुकेश खना कोशन नमबर 17 है इसकी शुरुवात है मुकेश खना ठीक है न तो यह वाला कोशन अपन देख रहे हैं और चेंज होते रहते हैं इसलिए नाम लिख दिया है क्योंकि इस कोशन में कैश बुक दे रखी है इसलिए कैश बुक बनाने की जुरुद इस कोशन में नहीं है ठीक है कैश कहां से आया कहां गया सब चीज़ें आपको दे रखी है नीचे कुछ एड़्यस्मेंट और दे रखे हैं और देन आपको डेप्रेसेशन का भी दे रखा है और इंटरस वरे भी दे रखा है कहते है ट्रेडिंग बैलेंशिट बनाईए तो चलिए सबसे पहले आपन जो बैलेंसेज दे रखे हैं ट्रक कैश बुक के नीचे अग्हा divin नीचे दरेच एक्याट फैसराइया। गेलेंसेज साके कह विए्यान तो देन आपको बैलेंस ए कुछ बुट्टा इंटर 24-200 लिए डीटम बिए deeper Officer से पहलेंग है approximation अजिए ट्रिचाइग बदूरेंग का यह पनिश फॉपनिंग दे रखा है कितना 30,000 क्राइटर का ओपनिंग बालेंस दे रखा है 18,000 यह ओपनिंग बालेंस वे 18,000 ठीक दा फॉलाइंग बालेंस एग्जिस्टेड ऑन 31st मार्ट से डेटर का 20,800 तो यह डेटर का क्लोजिंग बालेंस है 20,800 फरनीचर का क्लोजिंग बालेंस 30 है वह देख लेंगे स्टॉक का क्लोजिंग बालेंस है 35,950 यह क्लोजिंग स्टॉक का आपका 35,950 और देन क्राइटर का क्लोजिंग बालेंस है 34,600 यह क्राइटर का क्लोजिंग बालेंस 34,600 ठीक है भी नीचे कुछ adjustments वगर दे रखें आप cash book में देखते हैं receipt किन किन से हुआ opening cash दे रखा 80-100 तो यह तो opening cash है यहां आजाएगा opening balance sheet में received from data cash मिला तो इससे आपके data कम हो गए होंगे और data किते cash मिला 75,000 का सही है और cash sale है 52,000 तो cash sale आपकी यहां आती है आपको बता है और आया sale of old newspaper यह तो आपकी income है पींडल में आएगी by sale of old newspaper और यह आपकी income है 420 की and loan लिया है आपने मिसेज खनना से 8,000 का तो loan तो आपकी लैबडी है इस साल लिया है तो opening money sheet में तो आ नहीं सकता क्योंगी एक अप्रेल का होना चाहिए अब payment side में देखते है payment to creator है 56,200 इस से आपके creators कम हो जाएंगे फिर है carriage का payment किया question में कुछ कह नहीं रखा है कि यह carriage कौन सी है तो in the absence हम इसको मानेंगे यह carriage inward है तो 2 carriage inward और यह आपने payment किया है 1270 का salary का payment आपने किया 24,000 जो कि आपका खर्चा है उसको आपको P&L की debit side में लिखना पड़ेगा और salary है 24,000 और खर्चा आपने rent का भी pay किया है तो rent भी आपको P&L में लिखना पड़ेगा 16,000 क्योंकि वह trading के नीचे जगे है नहीं इसलिए मैंने P&L यहाँ बनाए अधरवाइस तो trading के नीचे ही बनता आपको पता है आपने पिछला चेप्टर किया भी था purchase of cycle for his own son 1500 तो देखो यह 1500 तो drawings है यह capital में से बाद में less होगी जब आप closing balance sheet यहाँ बनाएंगे जब आप closing balance sheet यहाँ बनाएंगे जब आप यहाँ capital लिखेंगे तो वहाँ drawings आपको 1500 less करना है इसके अलावा आपने purchase किया furniture उसे अपन बाद में देखेंगे फिर नीचे लिखे है deficit furniture by 10% तो furniture अगर को अब देखना पड़ेगा अपन को furniture opening balance sheet में देखो कितना था अपन देखते हैं furniture था एक अप्रिल को जो cash book के नीचे दे रहे हैं furniture था 18,000 यह opening balance sheet में था फिर cash book में आपने furniture purchase भी किया तो furniture पहले से था 18 प्लस आपने purchase किया cash book में second last item है 12 का तो अब आपका furniture total हो गया 30 का और नीचे point number one में कहता है depreciate furniture by 10% तो depreciate 10% लिखे 10% पर एनम नहीं लिखा इसलिए मंत का द्यान रखने भी पूरा 10% लगाना है 30,000 का 10% 3000 हो गया और furniture बचेगा 27,000 यह 3000 का जो आपने depreciation लगाया यह आपके नुकसान है P&L की debit side में लिखेंगे to depreciation 3000 यह अपन को द्यान रखना है और एक आपने loan लिया था cash book का आखरी item है loan आपने लिया था आरजार का तो loan आपको दिखाना पड़ेगा loan आपने 8,000 का लिया था और इस loan पर 12% sorry 15% interest भी और यह loan आपने एक जुलाई को लिया था क्योंकि आप यह जो trading account और P&L account बना रहे हैं 31st March को बना रहे हैं इसके कारण आपको एक जुलाई से 31 March 9 महीने का interest जो है वो आपको देना पड़ेगा तो 8,000 का 15% और वो भी 9 महीने के लिए यह आपका उतर 900 रुपे तो तूं interest on loan यह आपका उगया 900 और क्योंकि आपने cashbook में कहीं payment नहीं दिखाया इसका इसका इस करण से यह आपका outsending interest भी आपका दिखाना पड़ेगा किते रुपे? 900 रुपे है ना यह outsending है क्योंकि cashbook में payment नहीं दिखाया है इसका मतलब आपने payment नहीं किया है नहीं किया तो outsending अपने आप ही हो गया सही है और कोई चीज देखें अब अब देखो और तो कोई transaction अभी बचा नहीं है provide Mrs. Khanna's interest है वो point number 2 में लिखा है वो अपने कर दिया है अब data account देखते हैं तो data account में 3 figure आ चुके हैं और कोई figure यहां है नहीं तो इस side का अपन total करेंगे यह आप कर रहे है 95 800 तो जब यह 95 800 क्रेट में आ रहे तो debit में अब भी 95 800 आना चाहिए पर यह आ नहीं रहा तो इसका मतलब credit sale आपकी आ रही है या रही है 71 600 इसी के लिए आपने data account बनाया था अब यह credit sale आप यहां put कर दीजे 71 600 cash sale पहली दे रखी थी credit sale 71 600 आप जोड देंगे इससे total sale निकल जाएगी 1,23,600 यह आपका data account का काम पूरा हो आपकी पर्चेज निकल जाएगी और यह आपकी credit purchase होगी क्योंकि debit का total आपका आ रहा है 90,800 तो credit का total भी 98 100 आणा चाहिए लेकिन कम आ रहा है तो यह purchase आपके निकल जाएगी और यह purchase निकल एगी 72 800 कि यह credit purchase है credit purchase आपने यहाँ दिखा दी credit purchase 72 800 कि cash purchase आपको दे नहीं रखी है, cash book में ऐसी कोई purchase नहीं है, तो बस cash purchase है ही नहीं, तो यहां आएगा 72,800, अब आपन देखें, अपने सारी account होगे, एक opening balance sheet भी आप बना लिजे, कि opening में आपको क्या-क्या दे रखा है, तो देखो, opening data आपको दे रखे थे 24,200, opening crater आपको दे रखे थे 18,000, और देखिए और कोई item, opening stock, opening stock आपको दे रखा था 30,000, तो opening balance sheet में तो यही चार item आए रहे हैं, अब आप asset side का total करेंगे, total आपका आ रहे है 80,300, तो फिर labdies का total भी 80,300 ही आना चाहिए, लेकिन यहां तो सर्फ 18 आ रहे है, तो balancing figure में आपकी capital निकल जाएगी, that is 62,300, तो यहां आपको opening balance sheet बनाने के भी जुरुत पड़ गई, क्योंकि आपको opening capital गिवन नहीं थी, तो इस question में या ऐसे question के अंदर requirement पर depend करता है कि आपको कौन सा कौन बनाना है या नहीं बनाना, फिर भी यह base account लगभग यह तो बनेंगे ही बनेंगे, यह opening capital आपके काम आएगी, यहां, 62,300, ठीक है, अब और नीचे अपन adjustment में देखें, P&L में और अपना कौन सा item आना चाहिए, तो P&L में अपने और कोई item नहीं बचा है, तो trading से अपन GP निकाल दें, तो trading में right side का पहले total करेंगे, यह total आ रहा है 159, 550, तो debit का total भी इत्ता ही आना अची है, 159, 550, पर debit का इतना total आ नहीं रहा है, तो balancing firm में gross profit निकल जाएगा 55,480, यह gross profit P&L में यहां आएगा 55,480, और P&L में कोई item है नहीं, तो P&L की right side का total करेंगे, तो यह आपका आया जाएगा 55,900, debit side में आपके यह 4 item है, और कोई item है नहीं, तो debit side का total भी 55,900 आना चीह, जो की आ नहीं रहा, तो इन 4 item को less करके जो difference amount आया, वो आपका add 12,000, यह आपका क्या निकला, यह आपका निकला net profit, और यह net profit आपका add हुगा, capital में आके closing balance sheet के अंदर, और यह आपको दे रखा कितना 12,000, इसके अलावा, हम देखेंगे, और कोई आपको नहीं दे रहा, तो 62,300, प्लस 12,000, माइनस 1500, यह आपका रहा है, 72,800, और अगर अपन देखें, डेटर का closing balance 20,800, क्रेटर का closing balance 34,600, फरनीचर अपन ने पहले लिखी दिया, open balance sheet के डेटर थे closing में भी लिखे है, फरनीचर लिखी दिया, closing stock, closing stock आपने यहां लिखा था, 35,950, और opening balance sheet में cash, तो cash का closing balance आपको cash book में मिल जाएगा, 32,550, closing 32,550, यह आपका closing cash भी आ गया, तो 4 यह item है, अब आप liability और assets का total करेंगे, तो वो equal आना चाहिए है, और यह आपका आ रहा है, 1,16,300, 1,16,300, इस तरीके से आप देखते हैं कि इस type के question में अभी भी देखो, बी आर और बी पी की ज़रत नहीं पड़ी है, लेकिन cash book question में given था, तो हमने opening balance sheet बनाई, data account, credit account, then trading, then p handle, और then balance sheet, as per the requirement of the question, जो चीज़ें आपको ज़रत होंगी, वो सब आपको बनानी पड़ेगी, कोई clear format नहीं है, कहीं से कोई भी चीज उठके आ सकती है, question कैसा भी हो सकता है, ठीक है, तो ऐसे 3-4 question आप और practice करिए, तो आपके practice अपने आप अच्छी होगी, ओके, thank you.